वृंदा ब्लॉग्स में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। दोस्तों, आज जो हम चर्चा करेंगे और वीडियो शेयर करेंगे वो खूबसूरत अभिनेत्री बबीता जी के बारे में, उनका फिल्मी करियर ग्राफ कैसा रहा, उनका पर्सनल लाइफ कैसा रहा, इन सब के बारे में जानेंगे। तो बबीता जी का जन्म जो हुआ था वो हुआ था बीस अप्रैल 1948 को। वो अभी 75 ईयर की हैं और उनका जो व्यवसाय रहा वो फिल्म अभिनेत्री रही। उनका जन्म हरी शिवदासानी उनके पिताजी हैं और वो रणधीर कपूर की पत्नी हैं। इन्हें उनके विवाहित नाम बबीता कपूर से भी जाना जाता है। वह सिंधी और ब्रिटिश मूल की पूर्व भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी भाषा की फिल्मों में दिखाई दी। वह अभिनेता हरीश शिवदासानी की बेटी हैं, साथ ही समकालीन अभिनेत्री साधना शिवदासानी की चचेरी बहन। बबीता जी बहुत ही सक्सेस और सफल हीरोइन रही। उनका फिल्मी सफ़र रहा दोस्तों, फिल्मी सफ़र 10 लाख फिल्म नाम से हुई जो कि 1966 की एक हिट फिल्म साबित थी। लेकिन यह राजेश खन्ना के विपरीत रोमांटिक थ्रिलर राज 1967 जो है उसमें से ये पॉपुलर हुई, जिससे इन्होंने इनकी पहचान हासिल हुई। 1966 से 1973 तक इन्होंने मुख्य नायिका के रूप में 19 फिल्मों में अभिनय किया, जिसमें बॉक्स ऑफिस पर सफल होने वाली फिल्में जिसमें कि 10 लाख, फ़र्ज, हसीना मान जाएगी, किस्मत, एक श्रीमान एक श्रीमती, डोली, कल आज और कल और बनफूल शामिल हैं। 1971 में अभिनेता रणधीर कपूर से शादी के बाद उन्होंने जीत और एक हसीना दो दीवाने दो ही फिल्मों में अभिनय किया। इसके बाद उनकी फिल्म एक साथ होने में 1973 में फ्लॉप हो गई। उसके बाद 1971 में उन्होंने अपने भावी पति रणधीर कपूर के साथ सास ससुर राज कपूर और दादा ससुर पृथ्वीराज कपूर के साथ कल आज और कल में अभिनय किया। इसके अलावा उन्होंने शादी से पहले अपने दोनों चाचा ससुर शशि कपूर और शम्मी कपूर के साथ फिल्में की। शशि कपूर के साथ हसीना मान जाएगी 1968 की एक सुपरहिट फिल्म थी और शम्मी कपूर के साथ तुमसे अच्छा कौन है जो कि 1969 में रिलीज हुई। दोस्तों, इनके निजी जीवन के बारे में अगर हम जानेंगे तो बबीता जी ने 6 नवंबर 1971 को रणधीर कपूर से शादी की। उनके दो बच्चे हैं, अभिनेत्री करिश्मा कपूर और करीना कपूर। वह रणधीर कपूर कई वर्षों तक अलग-अलग घरों में रहे, भले ही वो कानूनी रूप से शादीशुदा थे, बट उनका तलाक का कोई इरादा नहीं था। कई सालों तक अलग होने के बाद दोनों 2007 में एक साथ फिर रहने लगे। उनकी जो प्रमुख फिल्में थी उनकी चर्चा तो हमने कर ही ली और इसके बाद जो उन्हें सब कुछ मिला और वो बहुत ही अच्छा रहा और उनका फिल्मी करियर बहुत ही सक्सेसफुल रहा दोस्तों। और अभी वो बिल्कुल ही कोई फिल्मों में काम नहीं कर रही हैं और अपनी शादीशुदा ज़िंदगी अपने बच्चों के बच्चों के साथ यानी करिश्मा कपूर और करीना कपूर के बच्चों के साथ अपनी निजी ज़िंदगी बहुत ही खुशहाल तरीके से बिता रही हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज जो मैंने बबीता जी के बारे में बताया वो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.